दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Chat with Surendra Vats के नए एपिसोड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो direct selling की सारी इंफॉर्मेशन आपको कैसे मिलेंगी? तो सबसे पहले सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए, अपनी टीम में प्रमोट कीजिए, क्योंकि direct selling की टॉप कंपनी के टॉप लीडर्स एक ही जगह मिलते हैं और वो है आपका अपना platform chat with Surendra Vats. तो आइए हम सब लोग एक ऐसी पर्सनैलिटी से आज मुलाकात करते हैं जिनको लेके पर्सनली मैं बहुत एक्साइटेड हूँ। बहुत दिनों के बाद में उनसे मुलाकात हो रही है और direct selling इंडस्ट्री का एक बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा चेहरा है। सो आइए हम सब लोग मिलके स्वागत करें। आज हमारे मेहमान फरीदाबाद से हैं, PalBBasnayat जी। पाल सर, बहुत बहुत स्वागत है Chat with Surendra Vats में आपका।
Thank you sir, thank you, so nice of you. बहुत ही ज़बरदस्त मज़ा आ गया सर आपसे मिलकर, और बड़े सालों बाद मुलाकात हुई है। और जब से मैं आपका chat with Surender Vats channel देख रहा हूँ, सुन रहा हूँ, आप एक से एक ज़बरदस्त हिंदुस्तान की direct selling इंडस्ट्री के, कहता हूँ ना मैं कि ये वो लोग हैं जिन्होंने हिंदुस्तान की दिशा ही बदल दी है इस इंडस्ट्री में। और ये एक ही जगह पर आपने एक तरीके से महाकुंभ लगा दिया है।
Sir
बहुत बहुत मुबारक हो सर। और पूरे हिंदुस्तान में लोग आपके चैनल से बहुत कुछ सीख रहे हैं और बहुत सारी उम्मीदें लेकर आगे बढ़ रहे हैं। और मैं धन्यवाद दूंगा तहे दिल से। Thank you very much sir, thank you.
thank you, thank you
और मुझे यहाँ specially invite करने के लिए सर, इस स्पेशल आपके chat with Surendra Vats channel में आकर इस इंटरव्यू में आने के लिए जो मौका मिला है, तो मैं तहे दिल से ये कहूँगा कि it's a privilege and honour for me and thank you very much.
sir. Actually आपको तो अच्छे से याद है, हम लोग शायद 16-17 साल पहले मिले थे और उसके बाद में हम लोग आज मिल रहे हैं।
बिल्कुल,
तो उस समय आप भी इंडस्ट्री में आए थे, मेरी भी शुरुआत थी, तो आप उस कंपनी में करते रहे, मैं इस कंपनी में करते रहे और आज लगे रहे और आज एक ठीक ठाक से मुकाम पे हैं दोनों।
हाँ जी, लगे रहे और टिके रहे। <laughs>
तो एक्चुअली मैं तो आपसे मिलना चाहता था सर, ये इंटरव्यू तो है ना बोनस में व्यूअर्स को मिल गया है और मैं इसको एक बड़ी अचीवमेंट ये मानता हूँ।
बिल्कुल। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल,
बहुत सारे लोग मेरे से पूछते हैं सर आप मतलब इतना कुछ कर रहे हैं, लोगों को बुला रहे हैं, सिखा रहे हैं, क्यों ऐसा कर रहे हैं? तो उसका एक जवाब आज ये है कि मैं अपने पुराने मित्रों को जिनसे मिल नहीं पाता, उनसे मिलने का एक ये माध्यम है।
सुपर,
अच्छे कामयाब लोगों से जो इंटरेक्शन करके जो सीखने को मिलता है और जो एक फील आता है, तो उसका एक माध्यम है।
बिल्कुल।
सो उसी वजह उसी नाते आपको बुलाया। और हमारे जो व्यूअर्स हैं, पाल साहब आपके आने से कितने खुश हैं, आपके कमिंग सून के वीडियो के कुछ कमेंट्स में पढ़ के सुनाता हूँ आपको।
जी।
डॉक्टर कंचन सिंह ने लिखा है, you setting a new benchmark each single day, looking forward to this amazing chat show.
Super
Doctor Manoj आपके बारे में लिख रहे हैं, वाव आश्चर्यजनक समाचार। शोभा गुप्ता लिखे हैं, we are so excited to see you in chat with Surendra Vats. Anuradha Singh ने लिखा है, you are our inspiration, you are a real leader, you are a rock star. और चंदन, चंद्रा किरण ने लिखा है, waiting for your magical tips and tricks for growth of our business. तो हमारी जनता बहुत खुश है sir.
super sir, super. So मैं एक ही बात कहूँगा, ये हमारे जो भी शुभचिंतक हैं और दर्शक हैं और जो हमारे टीम पार्टनर्स भी हैं, ये उनका प्यार है और उनका बड़प्पन है कि वो इतना इज्जत हमें देते हैं। और मैं भी दुआ करता हूँ ईश्वर हमें ऐसी शक्ति दे कि उनकी उन सभी जो उनसे हमारी उम्मीदें हैं हम उस पर खरा उतर पाएँ, ऐसी हम ईश्वर से दुआ करेंगे।
That's great, wonderful. Pal sir, आपकी कंपनी में तो आप आइडियल हैं, लाखों लोग आपको फॉलो करते हैं और सीखते हैं। आ, मेरा ये मानना है सबसे ज़्यादा जो हम सीखते और इंस्पायर होते हैं ना, तो वो किसी भी सफल व्यक्ति की जो लाइफ स्टोरी है, उसकी जो जर्नी है, उससे बहुत कुछ सीखने को मिलता है।
बिल्कुल।
और आपसे भी हम लोग सीखना चाहेंगे अब तक का सफ़र आपका कैसा रहा।
आ, अगर मैं बात करूँ सर अपने कैरियर की, तो वाकई में आ, आज मैं जहाँ पर हूँ ये मैंने कभी कल्पना भी नहीं की थी और सपने में सोचा भी नहीं था। क्योंकि अगर मैं अपनी बात करूँ, मैं बेसिकली हिमाचल प्रदेश से बॉर्न एंड ब्रॉटअप हूँ और किसान परिवार में, और एक गरीब किसान परिवार में स्पेसिफिकली।
अच्छा।
तो जब मैं पढ़ाई लिखाई कर रहा था तो मेरे माँ बाप का एक ही कहना था, क्योंकि उन्होंने होता ना कि माँ बाप की मैंने जो काम किया अगर आप भी करोगे तो शायद आपके साथ भी ऐसा ही होगा।
हम्म हम्म राइट।
तो वो एक ही बात कहते थे, बेटा हमने मिट्टी खोद खोद के अपनी ज़िंदगी मिट्टी कर दी, आप मत खोदना, आप पढ़ाई लिखाई करो और पढ़ाई लिखाई करके आप बड़े आदमी बन सकते हो, इस काम को करके कभी नहीं बन सकते।
हम्म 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 राइट।
तो जब मैं पढ़ता था तो मेरा भी यही था कि मैं अपने माँ बाप के सपनों को पूरा करूं।
हम्म
और फिर मैंने हिमाचल से प्रस्थान किया आज से लगभग 25 साल पहले दिल्ली।
अच्छा।
तो दिल्ली में फरीदाबाद, तो पिछले 25 साल से मैं फरीदाबाद में हूँ।
हम्म
तो दोस्तों, या मैं बात करूँ आपसे वत्स साहब की, अगर मैं आज की बात करूँ तो 25 साल पहले जब मैं आया था तो मैं सिर्फ नौकरी करने के लिए आया था।
हम्म राइट।
और क्योंकि हम पढ़ाई लिखाई कर रहे थे, माँ बाप के खर्चे से सब कुछ थे, तो पता ही नहीं था कि दुनिया में क्या करना है।
हम्म
जब आए तो जब सैलरी मिलने लगी तो वो ऐसा सैलरी पैकेज था कि ऐसा लग रहा था कि मैं वापस चला जाऊं,
हम्म हम्म अच्छा।
लेकिन मेरे माँ बाप के जो सपने थे वो कहीं चकनाचूर ना हो जाएं, वो डिप्रेस हो जाएंगे जब उनको पता लगे तो वापस आ गया इतना पढ़ाई लिखाई करने के बाद।
हम्म हम्म हम्म
तो मैंने बोला कि नहीं, अब आ गया हूँ ना तो कहीं करेंगे कुछ ना कुछ। बट जब एक साल काम किया तो पता चला कि ज़िंदगी ऐसे ही कटने वाली है।
हम्म
फिर मेरे को और भी पता लगा कि कुछ अपने काम किए जाएं, तो छोटे मोटे काम करने मैंने शुरू किए और उसमें direct selling door to door.
ओके। हम्म।
देखिए मेरी ज़िंदगी में सिर्फ एक साल बाद ही जब मैंने ज़िंदगी शुरू की, करियर शुरू किया, एक साल के अंदर ही मुझे direct selling मिली।
अच्छा, ओके। हम्म। हम्म।
लेकिन वो direct selling थी दोस्तों, या बात करूँ सर आपको कि उसको बोलते हैं door to door.
Single level जिसे बोलते हैं हम लोग, सिंगल लेवल डायरेक्ट नहीं मिलेगा, राइट।
हाँ भाई, माल बेचोगे तो मिलेगा, नहीं बेचेंगे तो नहीं मिलेगा। और इत्तेफाक की बात है कि उस टाइम जब मैं उस इंडस्ट्री में गया तो मेरे पास पैसे नहीं थे, भूख थी पैसे कमाने की, लेकिन रास्ता नहीं था।
हम्म। अच्छा। हम्म।
फिर अचानक जब रास्ता मिला तो उसका एक्सपीरियंस नहीं था, नॉलेज नहीं था।
हम्म। हम्म।
जब करने लगा तो दिक्कतें आई।
हम्म।
मेरे को डेली सौ डेढ़ सौ लोगों से मिलना होता,
अच्छा।
क्योंकि जो वहाँ पर मेंटर, जो कोच थे, उन्होंने हमें बताया कि आपको डेली सौ दो सौ लोग, सौ डेढ़ सौ दो सौ लोगों से मिलना है, आपको उसे मिलना है, जिसने लेना होगा ले लेगा।
हम्म। हम्म।
तो कभी कभी पूरे दिन में कोई नहीं लेता था, लेकिन हम सौ सौ लोगों से, डेढ़ डेढ़ सौ लोगों से मिल लेते थे।
अच्छा। क्या प्रोडक्ट था सर?
आ, जैसे आप देखते हैं, पहले एक रिमोट बेल आती थी कि आप अंदर बैठे में बेल दबाओगे तो बाहर से आपका कोई भी असिस्टेंट है तो आपके पास आ जाएगा।
अच्छा। हाँ। ओके।
तो उसको मैं डोर टू डोर जाके बेचता था। तो दिन भर मैं कोई लेता नहीं था, क्यों?
हम्म।
एक्सपीरियंस नहीं था, उसकी नॉलेज नहीं थी। और मैं सिर्फ दस दिन के अंदर मुझे ऐसा लगा था कि पहली गलती तो ये कि मैं हिमाचल से शहर में आ गया बिना किसी जानकारी के।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी गलती ये कर ली कि एक साल बाद मैंने नौकरी भी छोड़ दी।
हम्म। हम्म।
इस इंडस्ट्री में कूदा हूँ, इसका पता नहीं है और मुश्किलात बहुत है। तो दस दिन में मेरे को ऐसा लग रहा था कि अगर मैं महीने बाद इस काम को नहीं करूँगा अब ज़िंदगी में, फिर नौकरी करूँगा कोई ना कोई।
ओके। हम्म।
बट वही वाली बात थी कि दस दिन में थोड़ा बहुत जो काम किया था उसका पैसा अगले महीने मिलना था।
हम्म। अच्छा।
तो मैंने बोला कोई बात नहीं, एक, एक महीना पूरा करते हैं।
हम्म।
तो मैंने सिर्फ दस दिन और काम किया।
अच्छा।
दस दिन में स्थिति थी कि मुझे इसको करना नहीं है ज़िंदगी में, मुझे दोबारा नौकरी करनी है।
हम्म। राइट।
और अगले दस दिन में ये हुआ कि मैंने बहुत अच्छा इनकम कमाया।
हम्म।
अगले दस दिन में
अच्छा।
मैं बारह सौ रुपये की सैलरी ले रहा था और मैंने अगले दस दिन में तरतालीस सौ रुपये कमा लिए।
हम्म। क्या बात है।
और जब मैं ट्रेन में बैठ के दिल्ली से फरीदाबाद जा रहा था तो मेरे मन में एक बात आ गई कि शायद अब ज़िंदगी में कभी नौकरी नहीं करनी पड़ेगी।
हम्म। हम्म। अच्छा।
और भगवान को मैं दया दुआ कर रहा था भगवान से कि हे ईश्वर, बहुत अच्छा किया आपने कि दस दिन पहले मेरे पास पैसे नहीं थे, अगर मेरी जेब में उस टाइम पैसे होते तो शायद मैं क्विट कर जाता।
हम्म। हम्म। Right, right.
मतलब कभी कहते हैं ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, कि मेरी जेब में पैसा नहीं था इसलिए मैं वहाँ टिका रहा मजबूरी में।
Hmm. Right, right. Hmm.
जब मैं टिका रहा तो वो दस दिन में जो मैंने एक्सपीरियंस लिए थे, जो सीखा था ना, वो मैंने इंप्लीमेंट करना शुरू कर दिया।
That's great.
और बीसवें दिन ये स्थिति बन गई कि ऐसा लगा कि अब तो ज़िंदगी में नौकरी नहीं करनी पड़ेगी।
हम्म।
और फिर मैंने पीछे मुड़ के नहीं देखा। बट एक ख़ास बात थी कि जब करेंगे तो मिलेगा, जब नहीं करेंगे तो नहीं मिलेगा।
नहीं मिलेगा।
ऐसा सिलसिला चल रहा था ज़िंदगी का।
हम्म।
चार पाँच साल तक मतलब ठीक ठाक सी ज़िंदगी हो गई, लेकिन आप पता ही है एक लिमिटेड इनकम, जितना करेंगे उतना मिलेगा।
हम्म।
फिर मेरा एक रिश्ता हुआ,
अच्छा।
मेरी आ, कहते हैं ना कि डेस्टिनी थी, तो जहाँ मेरा रिश्ता हुआ मेरी शादी का, वहीं पे एक शख्स थे, उन्होंने मुझे इस इंडस्ट्री के बारे में बताया।
हम्म। हम्म। अच्छा, वाह।
उन्होंने बोला कि आपके लिए ये काम बहुत फिट करेगा और आप कर सकते हो, आपको देख के ऐसा लग रहा है हमें आपकी बातों से।
हम्म। हम्म।
तो मैंने बोला मैं मेहनती आदमी हूँ, इस बात में कोई डाउट नहीं है, लेकिन बताओ काम क्या है।
हम्म। हम्म।
और मैं अपॉर्चुनिटी ढूंढता रहता था कि कोई ऐसा मौका मिले जहाँ मैं अपने आप को ग्रोथ कर सकूँ।
हम्म।
तो फिर मैंने जैसे मीटिंग देखी दोस्त, तो पहली मीटिंग में ही मैंने कामयाब शख्स को देखा जिन्होंने अपनी स्टोरी बताई।
हम्म।
उस स्टोरी से मैं इतना इम्प्रेस हो गया कि मुझे लगा कि शायद इस दुनिया में अगर मैं आया हूँ ना, तो इसी काम के लिए आया हूँ, इस network marketing इंडस्ट्री के लिए मैं आया।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये मेरा मेरा पहला रिएक्शन था कि मुझे ऐसा लग रहा था जैसे होता ना आत्म अनुभव, कि अपने आप को पहचान लिया मैंने कि मैं इस दुनिया में आया हूँ, धरती पे आया हूँ, PAL B BASNAYAT तो इस काम को करने के लिए आया।
हम्म, राइट। हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसके बाद मैंने काम करना शुरू किया और जैसे हर काम को करने के लिए शुरू में एक एक्साइटमेंट होती है, एक्साइटमेंट के साथ हम काम कर रहे हैं, ये पता नहीं होता हम बोल क्या रहे हैं, हम कर क्या रहे हैं, और रिजल्ट का उम्मीद होता है कि रिजल्ट बहुत आने चाहिए।
हम्म। हम्म।
वही मेरे साथ भी था, मैंने भी वो गलतियाँ की,
हम्म।
जो मुंह में आया बोलते चले गए, बोलते चले गए, बोलते चले, बहुत मेहनत की, रिजल्ट नहीं आ रहे थे।
हम्म। हम्म।
तो फिर ऐसा लग रहा था कि यार जो सुना था वो सच है, जो हम कर रहे हैं ये सच है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो धीरे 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 कहीं ना कहीं हमें महसूस हुआ कि कहीं तो गड़बड़ है।
हम्म।
तो मैंने जो कामयाब शख्स थे उनको स्टडी करना शुरू किया।
राइट।
जब मैंने स्टडी किया तो मैंने एक चीज़ देखा कि हम कॉपी नहीं कर रहे, क्योंकि बताया गया इस सिस्टम के अंदर आपको कामयाब लोगों को कॉपी करना है, डुप्लीकेट करना है, बिजनेस ही डुप्लीकेशन का है।
हम्म। Right. ट्रू.
तो एक्चुअल में हम डुप्लीकेशन नहीं कर रहे थे। क्यों? एक तो हमें लगता है हम पढ़े लिखे हैं, दूसरी बात मैं सेल्स में पहले से था तो मुझे लगता था मैं तो बेचने वाला आदमी हूँ, मैं तो बेच दूंगा।
Hmm. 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 हम्म, बेच रहा हूँ। हम्म।
लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि इस इंडस्ट्री में और उस इंडस्ट्री में बहुत फ़र्क है।
हम्म, राइट, ट्रू।
एक बारी बेचना बहुत आसान है, एक आदमी एक बारी बेच सकते हो आप, एक आदमी किसी को जोड़ सकते हो आप, लेकिन वो आदमी आपके साथ जुड़ा रहे वो अलग हो जाता है।
हम्म। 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 Right, right.
तो जब मैंने इस फंडामेंटल को समझा कि मुझे डुप्लीकेशन करनी है कामयाब लोगों की, तो मैंने कामयाब लोगों की क्या हैबिट है, वो किस तरह का एक्शन कर रहे हैं, वो क्या बोलते हैं, हमें वो फॉलो कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे मैंने इसको करना शुरू किया और फिर देखा मैंने कि मैं तो मैं तो काम हो रहा है अब।
हम्म। हम्म।
तो एक बात समझ आ गई कि जब तक किसी काम में मास्टरी नहीं हो तो जो मास्टर है ना उसकी सुनते रहो।
हम्म। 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 क्या बात है।
मैंने बोला यस सर, जो आप बोलोगे वही करूँगा मैं।
हम्म।
तो मैंने एक ही बात सीखी, यस सर। और मैं अपनी Team को भी एक ही बात बोलता हूँ आज की डेट में कि आपने या शुरू में कामयाब लीडर को पकड़ो, कामयाब शख्स को पकड़ो, जो वो बोले या तो यस सर या यस मैडम, या तो मैडम होंगे या सर होंगे, यस सर यस मैडम करते चले जाओ।
हम्म। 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 Right. हम्म। हम्म।
हमारी Team भी यस सर यस मैडम करती चली जाएगी, Duplication का पता ही नहीं चलेगा कहाँ से कहाँ पहुँच गई।
वंडरफुल, दैट्स ग्रेट सर. आपकी स्टोरी बहुत इंस्पायरिंग है और उसी में आपने बहुत सारा मैसेज दे दिया है। मैं थोड़ा सा कुछ क्वेश्चंस आपके लिए मैंने तैयार किए हैं, तो उसके माध्यम से हम आगे बढ़ते हैं।
हाँ जी, बिल्कुल।
आप जिस कंपनी में काम करते हैं वो एक मल्टीनेशनल कंपनी है, और जब आप किसी मल्टीनेशनल कंपनी में काम करते हैं जो कई सारे देशों में ऑलरेडी काम कर रही है, तो आपके पास में एक ब्रॉड प्रोस्पेक्टिव होता है, डाटाज कुछ रहते हैं, तो विज़न बड़ा बनता है।
बिल्कुल।
तो उस सारे विज़न को अगर हम देखें और कंपेयर करें, हिंदुस्तान में direct selling कितना बड़ा हो सकता है, क्या भविष्य लगता है सर?
बिल्कुल। आ, बिल्कुल सर। जैसे मैंने कहा कि आ, कुछ चीज़ें शुरू में ही होती हैं, तो जब मैं इस इंडस्ट्री में आया तो उसी टाइम मैंने स्टडी जब करना शुरू किया चीज़ों को, तो मैंने देखा कि ये तो इंडस्ट्री बहुत बड़ी है, हिंदुस्तान में कुछ नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम लोगों के पास जाते थे, लोग हमें डाउट से देखते थे, बहुत सारे क्वेश्चन करते थे, डाउट करते थे, तो हमें उसके जवाब देने थे।
हम्म। हम्म।
तो हमें महसूस हमने महसूस किया कि जहाँ पर ये इंडस्ट्री वेल एस्टेब्लिश है इस टाइम दुनिया में, वहाँ पे भी तो कभी जीरो ही रही होगी ना, वहाँ पे भी तो ये इंडस्ट्री ने स्ट्रगल किया होगा ना।
हम्म, हम्म, राइट। हम्म, श्योर। हम्म।
तो अगर वहाँ ऐसा हुआ होगा, आज वो इंडस्ट्री, अगर मैं अमेरिका है, चाइना है, जापान है, जर्मनी है, अगर बहुत सारे देश है दुनिया के जहाँ पर इतना शानदार तरीके से चल रही है, तो मैंने बोला जब वहाँ चल सकती है, वहाँ तो उनके पास में एडवांस कंट्री है, उनके पास तो बहुत सारे ऑप्शन भी है, लेकिन अगर वहाँ पर लोग इस सिस्टम को अडॉप्ट कर रहे हैं तो हिंदुस्तान में तो सबको ज़रूरत है।
राइट। हम्म। ट्रू। हम्म। हम्म, हम्म, ट्रू।
तो मुझे लगा कि ये इंडस्ट्री आने वाले टाइम में हिंदुस्तान में बहुत बड़ी इंडस्ट्री बनेगी।
हम्म।
और ये ज़रूर है कि किसी भी इंडस्ट्री की शुरुआत जो है, जो शुरुआत करने वाले लोगों के लिए चैलेंजिंग होते हैं, वो हमारे लिए भी चैलेंजिंग थे।
हम्म, राइट, ट्रू।
तो उस टाइम महसूस हो गया था सर कि ये इंडस्ट्री बहुत बड़ी इंडस्ट्री बनेगी, क्योंकि इसके जो ना, क्या बोलते हैं, इसका जो फंडामेंटल है ना, वो यही है, कर भला हो भला।
तो हो भला।
अगर आप लोगों की मदद करोगे तो वही आपका काम होगा। If you help enough other people to get what they want in their life, you will get whatever you want in your life. तो ये जो जिग जिलर का कोट है, ये इस कोट में दम था कि अगर हमने एनफ अदर पीपल को अगर उनके सपने पूरे करा दिए तो हमारे सपने तो पूरे हो ही जाएंगे।
हम्म, हम्म, राइट, राइट,
तो इसके ऊपर ये जगह ना, कर भला हो भला, जो प्रकृति के प्रकृति ने जो बोला ना कि कर भला हो भला, इस बिजनेस का जो नेचर है, direct selling इंडस्ट्री में भी network marketing इंडस्ट्री का जो ये नेचर है वो यही है कि हम अपनी Team को कामयाब करेंगे, हमारे साथ लोग कामयाब होंगे, हम अपने आप कामयाब हो जाएंगे।
राइट, तो हो भला। हम्म।
तो इस इंडस्ट्री का जो फ्यूचर है हिंदुस्तान में, जब हमने शुरू किया था अठारह साल पहले, पाँच साल बाद कुछ और बेटर हुआ, दस साल बाद कुछ और बेटर हुआ, पंद्रह साल बाद, आज अठारह साल हो गए, लेकिन मैं पंद्रह साल की बात करूँ, जब पंद्रह साल पूरे हो गए थे तो मुझे लग रहा था कि अब मज़ा आने वाला है।
हम्म हम्म ओके।
मुझे आज अठारह साल हो गए तो मुझे ऐसा लगता है कि अभी तो अभी तक तो फिल्म का ट्रेलर था, असली फिल्म तो अब बनेगी और उस फिल्म में मज़ा आएगा।
हम्म true true hmm
जितने भी इस इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं उनका लिए बहुत ही फैंटास्टिक फ्यूचर है, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। और आने वाले टाइम में हिंदुस्तान के जितने भी network marketing के लीडर्स हैं, हम सब मिलकर हिंदुस्तान में एक बहुत बड़ा चैलेंज है, वो है बेरोज़गारी, उसमें हम बहुत बड़ा रोल निभाने वाले हैं, ऐसा मेरा विश्वास है।
hmm that's great, super sir. अगला प्रश्न जो है वो थोड़ा सा टिपिकल हो सकता है, तो वो माफ़ी मांग लेता हूँ पहले मैं आपसे।
जी जी, welcome. अरे welcome sir, welcome, most welcome.
आप देखिए सर, हमारे देश में वैसे तो हर हिंदुस्तानी जो है वो देश प्रेम से भरा हुआ है, और स्पेशली देश में कुछ इश्यू आता है, पाकिस्तान के कुछ झगड़ा हो गए, तो फिर वो देश प्रेम जो है ना वो सड़कों पे और वो पोस्ट में और वो सब जगह आ जाता है।
बिल्कुल। चैलेंज आता है।
तो आप direct selling में काम कर रहे हैं, वो एक बाहर की कंपनी, और बाहर की कंपनी के अलावा चाइना चाइना की कंपनी है, और हिंदुस्तान में हमारे पॉलिटिशियन हमें सिखाते हैं कि भाई हिंदुस्तान का जो नंबर दुश्मन नंबर वन है वो चाइना है।
जी जी जी, हाँ जी,
तो आपको इश्यूज तो आते होंगे जब लोगों को मालूम चलता होगा कि आप एक चाइनीज़ कंपनी में हैं, चाइनीज़ कंपनी का प्रोडक्ट उनको प्रोवाइड करवा रहे हैं या अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं, तो कैसे टैकल करते हैं?
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ सर देखो, जो सच है वो सच है, तो हम एक्सेप्ट करते हैं कि ये सेंटिमेंट होते हैं, हम सब लोग इमोशनल हैं और हम इमोशन के ऊपर ही ज़िंदा भी रहते हैं।
हम्म राइट,
और जहाँ देश की बात आती है तो देश सबसे पहले।
ट्रू।
एंड uh, हम लोग और जो हमारी कंपनी है, तो उसमें एक ही चीज़ है कि कंपनी का जो बेसिक फंडामेंटल रूल है वो है पहला रूल, जिसकी वजह से जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं वो, या जिसमें मैं काम कर रहा हूँ, इतनी बड़ी कंपनी बनी दुनिया के आज सौ से ज़्यादा देशों में जिसका कारोबार हो, तो कुछ तो ऐसे उनके बेसिक चीज़ें हैं फंडामेंटल जो उनको इतना आगे ले जा रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
और हिंदुस्तान में भी हम बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इस टाइम।
ट्रू।
तो उसकी वजह है सर कि एक तो company law of land follow करती है, जिस देश का लॉ है और कानून है हर चीज़ उसके ऊपर चलेगी।
कानून है। हम्म अच्छा।
नंबर वन रूल है law of the land.
हम्म
Number two है दोस्त आ, सर, वो ये है कि कंपनी जो प्रोडक्ट बनाती है वो यूनिक, स्पेशल, कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं जिसका कंपटीशन नहीं है।
हम्म अच्छा, ओके। हम्म हम्म
जब आप यूनिक प्रोडक्ट बनाते हैं तो ऑब्वियसली आप उस कैटेगरी में आ जाते हो कि लोग आपको एक्सेप्ट करते हैं।
हम्म
कि जैसे मैं आपको बताता हूँ कि आज जैसे चाइना की हम बात करें तो अगर चाइना और इंडिया की बिज़नेस की बात करूँ, आप हैरान होंगे कि लगभग लगभग नाइनटीन की बात है, नाइनटीन दो हज़ार उन्नीस में नाइन्टी बिलियन आसपास का ट्रेड था हमारा चाइना के साथ।
हम्म हम्म ओके। हम्म
वहाँ से हमारे को इंपोर्ट होता है जो, और जो हम यहाँ से एक्सपोर्ट करते थे वो था ऑलमोस्ट आ, मेरे ख्याल से बारह बिलियन के आसपास का, नाइन्टी और ट्वेल्व का है ना।
अच्छा, ओके। अच्छा, 90 और 12, ठीक है।
लेकिन अभी 2020 अभी चली मतलब गया ही, अभी गया है। इस 2020 में इतना सारा पैंडेमिक भी था।
हम्म
इस साल इंडिया से जो एक्सपोर्ट हुआ है 20 बिलियन डॉलर, बारह की जगह ज़्यादा गया है चाइना में माल, राइट।
हम्म अच्छा, ओके। हाँ, बीस बीस हो गया, राइट।
और उनका भी इतना ही है, नब्बे बिलियन डॉलर के आसपास का है।
अच्छा, इसका मतलब हम ग्रो कर रहे हैं।
उल्टा हमने क्या किया, हम उनको माल दे रहे हैं, वहाँ बिजनेस हम कर रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं, राइट।
हम्म
और आप हैरान होंगे इस बात से कि 2021 चल रहा है, पहले छः महीने में हम लगभग 57 बिलियन डॉलर का बिजनेस कर चुके हैं।
हम्म हम्म क्या बात है, क्या बात है।
इस साल तो मेरे ख्याल से 100 बिलियन डॉलर से ऊपर जाएगा सर।
अच्छा, तो इसकी वजह क्या आपको दिखती है सर, मतलब इतना बड़ा बदलाव?
हाँ जी सर, मेन हाँ बदलाव ये है सर कि जो हम लोग बातचीत करते हैं, हम सेंटिमेंटल भी हैं और लोग अपने अपने हिसाब से, अपनी अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से भी कईयों को चीज़ों को प्रोपागेंडा भी करते हैं, ठीक है।
हम्म राइट, ट्रू।
और हम सब लोग समाज में रहते हैं तो उसका कहीं ना कहीं असर हमें दिखता भी है। मैं आपको बताता हूँ सर, यूएस, अमेरिका और चाइना के बारे में एक डाटा की बात कर रहा हूँ, इसलिए मैं छोटा सा टाइम इसमें ये लूँगा कि अमेरिका 540 बिलियन डॉलर का ट्रेड करता है चाइना से।
हम्म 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 जी जी। अच्छा, 540 डॉलर,
540 बिलियन डॉलर का माल उधर जा रहा है और जो उनका इधर आ रहा है वो 120 बिलियन डॉलर।
ठीक है। अच्छा।
और देखो आज पावर टसल की बात करें, है ना, तो वो आपस में लगता है यार कहीं ना कहीं ये है। जापान की बात करें सर, 150 बिलियन डॉलर का ट्रेड है चाइना के साथ, इतने के आसपास से इनके साथ है, आपस में डेढ़ सौ डेढ़ सौ बिलियन के आसपास का ट्रेड है।
अच्छा। अच्छा करते हैं।
ये तो होगी सर नॉर्मल ट्रेड की बात करते हैं हम।
हम्म
इतना बड़े कारोबार हो रहे हैं दुनिया के,
हम्म
तो वो तो नहीं बात ये करते हैं, क्योंकि हम जब तक हमारे पास अपने पास कोई चीज़ नहीं है जब तक हमें ये काम करना पड़ेगा, है ना।
हम्म हम्म
नहीं तो क्या होगा, सबसे ज़्यादा एक दिक्कत नुकसान किसको होगा? आज लगभग लगभग पंद्रह से बीस करोड़ लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपस में कनेक्ट हैं इंडिया और चाइना के साथ, जिनके दाल रोटी चल रही है, घर चल रहा है सर।
हम्म हम्म हम्म
आज हम कोई भी बाइकआउट करते हैं ना, सपोज करो दिवाली में आ, हम बोलते हैं कि लाइटें नहीं जलानी है, दिवाली में बाइकआउट करते हैं, जबकि वो सामान तो एक साल पहले, छः महीना पहले आ चुका होता है।
हम्म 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 हम्म
उल्टा वो तो बेच के चले गए, वो दुकान किसकी है, इसने बेचारे ने पचास हज़ार लाख रुपए का सामान डाला हुआ है, है ना, वो बेचनी, लड़िया बेचनी है, उसने पैसे कमाने थे, दिवाली उसकी फिक्की कर दी।
हम्म हम्म
क्यों? तो कहने का मतलब ये बहुत बड़ी चीज़ है, इसको बहुत छोटी छोटी चीज़ों में ना देख के हम बड़े स्केल में देखना चाहिए। मैं एक एग्जाम्पल और देना चाहूँगा आपको कि एक यूएस की कंपनी है, वर्ल्ड की फेमस कंपनी है, उसका व्यापार चाइना के साथ, यूएस की कंपनी का नंबर वन मार्केट क्या है?
हम्म राइट। हम्म हम्म
चाइना।
अच्छा।
उसका थर्टी परसेंट थर्टी परसेंट से ज़्यादा मार्केट शेयर जो है सिर्फ चाइना ही चाइना से पूरी दुनिया में।
अच्छा, वाह।
और उसका आ, पहला नंबर चाइना है उसका, सोचो कंपनी अमेरिका की है, सबसे बड़ा मार्केट चाइना में, और सेकंड नंबर पे आ, उसका अमेरिका है, थर्ड नंबर पे जर्मनी है शायद, और चौथे नंबर पे उनकी जो मार्केट है सर वो जापान है।
हम्म हम्म अच्छा।
जबकि जापान में तो दो एटम बम है ना, न्यूक्लियर बम भी गिराए थे उन्होंने, है ना, अमेरिका ने।
हाँ हाँ, अमेरिका ने, यस।
तो कहने का मतलब क्या है कि अगर हम देखें, ये बड़े स्केल पे देखना चाहिए इसको हमें। और दूसरी बात है कि एक तो ट्रेड की बात है, दूसरी बात है हमारी जो फिलॉसफी हज़ारों साल पुरानी है, वसुधैव ही कुटुंबकम, पूरा विश्व परिवार की तरह है।
हम्म हम्म हम्म
और जहाँ बात आती है देश की, तो देश के साथ हमेशा पहली प्रायोरिटी है ज़िंदगी में, देश नंबर वन पे है।
हम्म
बट उसके कई तरीके हैं। आज देश की सेवा करने का मौका मिल रहा है, हमारे पास जो प्रोडक्ट हैं वो लोगों की हेल्थ को अच्छा कर रहे हैं।
हम्म
आज हेल्थ अच्छी करने की ज़रूरत है नंबर वन। नंबर दो, लोगों को एम्पावरमेंट की ज़रूरत है, एम्प्लॉयमेंट की ज़रूरत है। ये दोनों ही काम सर यहाँ से हो रहे हैं।
हम्म
और लोगों का जो आ, हमें जिस तरह का फीडबैक मिलता है, तो हमारे साथ में ऐसे ही लोग हैं जैसे हम हैं कि वो मिलनसार है, उनका जो वो कहीं बदले की भावना या घृणा, हेटर्ड ऐसा कुछ नहीं है।
हम्म ऐसा नहीं। तो हम इसमें पाल साहब यूँ समझें कि आप आंकड़े बता के, लॉजिक्स दे के, वसुधैव कुटुंबकम को कोट करके लोगों को मना लेते हैं, तैयार कर लेते हैं कि भाई हमारे साथ में काम करो।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल। और दूसरी बात है सर कि कुछ तो यूनिकनेस होती है ना, जिसकी वजह से हम उनको अडॉप्ट कर रहे हैं, राइट।
हम्म that's
वही चीज़ शायद अगर यहाँ होती, और मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगा कि आज से अठारह साल पहले जब मैंने शुरू किया था और आज में बहुत फ़र्क है।
हम्म हम्म
जब हमारे पास इन्फॉर्मेशन नहीं होती थी तो हमें कुछ भी बोल देता था कोई, तो हमें कहीं ना कहीं लगता था यार, और हमारे साथ तो कई बार हुआ ऐसा, है ना, पिछले अठारह साल में ऑलमोस्ट दिवाली के टाइम में तो होता ही था, ठीक है ना।
हम्म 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 नेचुरली <laughs>
तो दिवाली, लेकिन ईश्वर की कृपा से ये रहा कि हमें पता है कि हम ज़िंदगी में कुछ भी करेंगे, हर जगह पे आपको चैलेंज आएंगे, डिफ़िकल्टीज आएंगी।
राइट
कोई चाहे आप कोई भी कंपनी कर लो जीवन में, हर कंपनी में लोग आपको कुछ ना कुछ कहेंगे।
हम्म
लोगों का काम है कहना, है ना।
कहना, that's great.
और दुनिया क्या कहेगी, अगर ये लग गया ना, कहते दुनिया का सबसे बड़ा रोग और क्या कहेंगे लोग, तो आप काम नहीं कर सकते ज़िंदगी।
हम्म क्या कहें, चल लोगों के कुछ प्रश्न ले लेते हैं सर, व्यूअर्स ने जो लिखे हैं।
बिल्कुल सर, बिल्कुल, हाँ जी,
आ, सुनीता क्रिस्टी लिख रहे हैं, how to awake the sleeping distributors. जो सो गए हैं, काम नहीं कर रहे हैं, प्रोडक्ट भी नहीं ले रहे हैं, कैसे जगाएं?
हाँ जी, हाँ बिल्कुल, आ, बिल्कुल सुनीता जी का बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। और एक्चुअल में ज़्यादातर ये जो एक्सपीरियंस है, जब हम नए नए होते हैं इस इंडस्ट्री में, तो हमारी एक्सपेक्टेशन क्या होती है, हमने जिन दो चार पाँच दस लोगों को जोड़ दिया होता है, हम चाहते हैं कि उन्हीं से ही हमारा जो है बेड़ा पार हो जाए, करियर बन जाए हमारा, राइट।
हम्म हम्म
जबकि मैं इस इंडस्ट्री के बारे में एक ही बात कहूँगा, जो नए लोग हैं या इवन पुराने भी हैं, कि आपने उन लोगों के अंदर नीड जनरेट करो।
हम्म ओके।
जिनकी आप बात कर रहे हो उनके साथ बैठो, उनकी काउंसलिंग करो और उनके अंदर नीड जनरेट करो कि उनको क्यों करना चाहिए।
हम्म।
कभी कभी क्या होता है, आदमी में पोटेंशियल है, आपको पता है, लेकिन उसको ये नहीं पता चल रहा करना क्यों है, तो वाई क्लियर नहीं है उसका।
हम्म। राइट, वाई क्लियर नहीं है।
अगर आप उसके अंदर नीड जनरेट करते हो तो वो आदमी फिर आपसे ज़्यादा दौड़ेगा और आपसे तेज़ भागेगा।
ट्रू।
तो नीड जनरेट करने के लिए आपको एजुकेशन लेनी पड़ेगी, सिस्टम को फॉलो करना पड़ेगा। इस इंडस्ट्री में कामयाबी का एक ही कारण है सर, वो है जो कामयाब लोग हैं, जो कामयाब लोगों ने सिस्टम बना रखे हैं, उसमें जो बातें बताई जा रही है उसको बिल्कुल ये मान के चलो कि वो आपका गाइडिंग रूल है, गाइडिंग एक तरीके से मैप है।
हम्म। हाँ। हम्म। राइट।
उस रोड मैप के हिसाब से अगर काम करना शुरू कर दिया, क्योंकि एजुकेशन नंबर वन पे।
हम्म।
देखिए कोई भी काम करेंगे सर, जब सीख के करेंगे ना तो बहुत अच्छा होगा।
हम्म।
अब गाड़ी चलानी है, अगर आपने सीख के गाड़ी चला दी तो गाड़ी चलेगी बढ़िया वाली, लेकिन बिना सीखे ही आप पता चला गाड़ी में बैठ गए तो क्या होगा, एक्सीडेंट हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
गाड़ी तो बहुत बड़ी बात है, मैं साइकिल की बात करता हूँ। अगर आपने कि, किसी की हेल्प से साइकिल चलाई तो चोट भी नहीं लगेगी, दिक्कत भी नहीं आएगी, गाड़ी साइकिल चल भी जाएगी।
Right, right.
लेकिन आपने साइकिल अपने आप ही बैठ गए तो आप गिरोगे गिरोगे, है ना।
True, true.
और सीखना ज़रूरी है, और सीखने के लिए एक ही है सर कि जो प्रैक्टिस करेंगे, जो सीखा आपने उसको जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करो उतना जल्दी आप उसमें कामयाब हो सकते हैं।
Hmm. Hmm. राइट.
तो जो स्लीपिंग पार्टनर्स होते हैं, हम एक लेवल तक उनको जगा सकते हैं सर, उसके बाद हमें ये सोच के चलना है कि नेक्स्ट,
Right. Hmm. हम्म। हाँ, नहीं जग रहे हैं तो फिर ज़्यादा एनर्जी नहीं लगानी, दूसरे लोगों पे नहीं काम करना।
हाँ एनर्जी नहीं, क्योंकि बहुत लोग हैं हमारा जो इंतज़ार कर रहे हैं, जो इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई काम बताओ भाई साहब, मैं अपनी ज़िंदगी में कुछ करना चाहता हूँ, हमने उन तक पहुँचना है।
राइट, ट्रू, ट्रू, ट्रू। हम्म। हम्म।
आप अमीर बनने के लिए धक्के मार रहे हो, अमीर बनो अमीर बनो, है ना, कामयाब हो जाओ, आप बताइए।
हम्म।
तो बेटर ये है कि आप ज़बरदस्ती धक्का ना मार के आप इस तरह के लोगों के लिए आप जाइए, ज़्यादा लोगों से मिलिए, ज़्यादा लोगों से बातचीत करिए, ज़्यादा लोगों को प्लान दिखाइए, अपने डेमो दीजिए, प्लान दिखाइए।
हम्म। हम्म। राइट।
जब ज़्यादा लोगों से मिलोगे तो उसमें अपने आप ही आपको वो लोग मिल जाएंगे जो बोलेंगे सर अब तो अपने को आग लगानी है क्योंकि ज़िंदगी में मौका मिल गया।
हम्म। हम्म। ग्रेट.
तो हमें ऐसा लगता है सर, हम भी ऐसे ही थे, हमें ऐसी ज़िंदगी में मौका मिल गया।
Hmm.
तो हमारे को ये भी पता है कि सब करोड़ों लोग आज दुनिया हिंदुस्तान में हैं जिनको मौका चाहिए, आपको और हमको क्या करना है, उन तक पहुंचना है।
That's great, that's great. Super sir. अंतिम प्रश्न ले रहा हूं सर मैं, और ये प्रश्न पूछा है अंशुल गुप्ता एफडीबी।
जी।
सर, हमें किसी नए डिस्ट्रीब्यूटर को कब तक नहीं छोड़ना चाहिए, उसके पास रिजल्ट नहीं आ रहे हों और बिजनेस को कंटिन्यू नहीं करना चाहता हो। यानी कई बार क्या रहता है कि हमारी टीम तो बहुत बड़ी होती है और टीम में हर तरह के लोग रहते हैं, तो कई बार ये लगता है कि भाई ये करेगा, कई बार लगता है कि यार नहीं करेगा।
हाँ जी,
मतलब मुझे ऐसा लग रहा है ये पूछना चाह रहे हैं कि टीम में ये कैसे सेलेक्ट करें कि भाई ये आपका मतलब तुरप का इक्का है, ये बड़ा बड़ा अच्छा काम करेगा।
बिल्कुल सर।
जो इन्होंने क्वेश्चन किया, ये क्वेश्चन तो एक तरीके से ये है कि कर भी नहीं रहा है और करना भी नहीं चाहता है, ठीक है ना, कंफ्यूज कर रहा है।
हाँ, मतलब कंफ्यूज कर रहा है। राइट।
ये कंफ्यूज भी है और आपको कब तक उनको सपोर्ट करना चाहिए, हेल्प करनी चाहिए, ये भी है इम्पोर्टेंट।
हम्म। राइट।
इस इंडस्ट्री में एक ही बात कही जाती है कि आप किसी को अगर आप जब जोड़ते हैं ना, वो तब तक जुड़ा हुआ नहीं है जब तक उसके नीचे कोई टीम खड़ी नहीं है।
हम्म। ओके।
आपने किसी को रिक्रूट नहीं किया, ये बिजनेस रिक्रूटमेंट का नहीं है, ये बिजनेस स्पॉन्सरशिप का है।
हम्म। राइट।
स्पॉन्सर करने का मतलब है आप उसको एजुकेट करेंगे, आप उसको गाइड करेंगे, उसको सिखाएंगे, जिम्मेवारी लेंगे एज ए लीडर कि आप जब उनको सिखाएंगे, राइट, तो आपके कुछ सिम्टम होते हैं, आपको कमिटमेंट करना पड़ेगा उनके साथ।
जिम्मेवारी लेंगे पूरी उसकी। हम्म। राइट। हम्म।
आप भी कमिटमेंट करेंगे और जिसको आपने ज्वाइन कराया है उससे भी कुछ कमिटमेंट लेनी पड़ेगी।
हम्म।
और जब जब सामने वाला कमिटमेंट निभा रहा है तो इसका मतलब आपने सही आदमी पकड़ लिया है, मतलब आप सही आदमी के ऊपर टाइम लगा रहे हो, सही आदमी के ऊपर एनर्जी लग रही है आपकी, और आपको उसका रिजल्ट उसको भी मिलेगा और आपको भी मिलेगा।
हम्म। राइट। हम्म। हम्म।
लेकिन अगर आप एजुकेट कर रहे हो, ट्रेन कर रहे हो, सब कुछ कर रहे हो और वो कमिटमेंट जो है एक्शन में नहीं कन्वर्ट हो रहा है, सिर्फ विशफुल थिंकिंग है, मुझे कामयाब होना है, मुझे कामयाब होने के लिए कुछ करिए, है ना, मुझे सपोर्ट करिए, तो आप कितना कर सकते हैं?
हम्म। हम्म। राइट। हम्म। हम्म।
तो उसमें एक लिमिट है। एक लिमिट के बाद में आपको ऐसे लोगों के पास ही जाना पड़ेगा, ऐसे लोगों के अपने साथ में जोड़ना पड़ेगा जो लोग खुद आगे रह के कुछ करना चाहते हैं ज़िंदगी में।
हम्म। राइट।
तो मेरा ये अनुभव है सर कि जब हमारे साथ लोग जुड़ते हैं तो आप ये मत सोचो कि सबके सब, सबसे पहले तो सब जुड़ते नहीं हैं, और सब जुड़ जाएंगे तो सब काम करते नहीं है।
हम्म। हम्म, ट्रू। हम्म।
ये सबसे बड़ा एक्सेप्टेंस है, आपको खुद अपने आप को महसूस करना होगा, पहले प्रिपेयर रहना पड़ेगा इस बात के लिए कि सब जुड़ेंगे नहीं।
प्रिपेयर रहना पड़ेगा इस चीज़। हम्म।
अब सब जुड़ गए तो सब काम भी नहीं करेंगे।
हम्म।
काम कुछ लोगों ने ही करना जीवन में, कितना ही बढ़िया मौका दे दो, कुछ लोग वहाँ पर एक्सक्यूज़ बनाते रहेंगे, ब्लेम निकालते रहेंगे, वो जिम्मेवारी नहीं लेंगे, एक्शन नहीं लेंगे।
हम्म, राइट, ट्रू। हम्म, हम्म। हम्म। ट्रू। हम्म।
तो मैं अंशुल जी को एक ही बात कहूँगा कि जो मैंने बात बताई, अगर इस तरीके से आप कुछ आ, चेक करोगे तो शायद आपको काम करना और अच्छा हो जाएगा।
हम्म। That's great, wonderful. पाल साहब, आपके पास में प्रैक्टिकली जो 18 साल का अनुभव है वो 30 मिनट में नहीं समेटा जा सकता, लेकिन उसके बावजूद बहुत सारी अच्छी लर्निंग्स आपने दी। आपका जो अनुभव है, विजडम है, उसके जस्ट एक दर्शन हुए हैं हमारे व्यूअर्स को। लेकिन फिर कभी जल्दी मुलाकात करेंगे और डिटेल में बातचीत करेंगे। अपने व्यस्ततम समय में से समय निकालने के लिए दिल की गहराई से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much for coming
Thank you sir, thank you, so nice of you. And मैं इतने कहूँगा कि जो आपके व्यूवर्स हैं कि आपने एक यूनिवर्सिटी खोल दी है एजुकेशन की, इस यूनिवर्सिटी में आकर गोते मारिए, डुबकी मारिए और आपका बेड़ा पार होने वाला है।
sir. Hmm
Chat with Surendra Vats channel को मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं।
sir,
सर, आप इस शुभ कार्य को जो दुनिया भर के लोगों का भलाई करने वाला काम है, इसको आप जारी रखिए। और हमारी जहाँ पर भी जब भी हम आपके साथ खड़े होकर कुछ आपके साथ सपोर्ट कर पाएँ, हम अपना सौभाग्य मानेंगे, अहोभाग्य मानेंगे।
sir, thank you, thank you so much, thank you so much.
Thank you sir, thank you. Night.
So ये थे PAL B BASNAYAT जी, जो direct selling का बहुत बड़े चेहरे हैं, बहुत बड़ा अनुभव, बहुत बड़ा तजर्बा, लाखों लोग जिनको फॉलो करते हैं और मोटिवेट होते हैं। अगले मंगलवार को रात्रि आठ बजे फिर एक बड़ी शख्सियत से मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर आपने अभी तक chat with Surender Vats channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट सबसे पहले मिले और हमारी किसी वीडियो को मिस ना करें। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करके अपना प्यार जरूर दें।